उपखंड क्षेत्र के रिवाली गांव में शनिवार को विद्युत संबंधित समस्या बाबत ग्रामीणों ने आक्रोश में आकर पावर हाउस की तालाबंदी की। रिवाली गांव में पावर हाउस स्थित है, जिससे छह गांवों में विद्युत सप्लाई दी जाती है, लेकिन विद्युत कर्मचारियों ने ठेकेदार के कहने पर शुक्रवार रात को पांच गांवों में विद्युत सप्लाई जारी कर रिवाली गांव में बिजली नहीं दी, जिस कारण ग्रामीणों को गर्मी के मौसम में रात भर भारी परेशानी का सामना करना पड़ी। ऐसी स्थिति में बुजुर्गों की तबीयत तक खराब हो गई। इस प्रकार रात में विद्युत सप्लाई नहीं देने, गांव की विद्युत लाइन सीधे पावर हाउस से जोड़ने, गांव में पानी की सप्लाई की बोरिंगों पर जाने वाली विद्युत लाइन भी पावर हाउस से जोड़ने बाबत ग्रामीणों ने प्रातः आठ बजे से धरना दिया। उसके पश्चात आक्रोश जताकर जीएसएस की तालाबंदी की। पुलिस थाने से head constable Satish Yadav, constable Abhay Singh Yadav व बच्चन सिंह ने पहुंचकर ग्रामीणों को समझाइश करने की कोशिश कर तालाबंदी खुलवाने की कोशिश की, लेकिन ग्रामीण विद्युत अधिकारी बुलाने की मांग पर अड़े रहे। उसके बाद राहुल कुमार को बुलाया गया, जिसके सामने ग्रामीणों ने मौखिक व लिखित रूप से मांग रखी तथा ग्रामीणों की मांगों का समाधान करने का आश्वासन दिया। तब जाकर जीएसएस की तालाबंदी खोलकर गांवों में विद्युत सप्लाई चालू की।
रात रेवाड़ी गांव में बिल्कुल लाइट नहीं आई, पूरे गांव परेशान रहा है, बच्चे भी परेशान थे, बुजुर्ग थे वो उनकी स्थिति बेकू <clears throat> बहुत बेकार हो गई है। वो इतने बेकार हो चुके हैं कि आज सुबह भी उनको मतलब हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। यहाँ पे अभी तक प्रदर्शन, धरना प्रदर्शन के ऐसे लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे आके, फिर भी कोई भी अधिकारी यहाँ पे मौजूद नहीं <clears throat> आया नहीं है और न कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हो रहा है। गांव इकट्ठा होकर के ये मांग कर रहा है कि जो गांव की लाइट की 24 घंटे की व्यवस्था की जाए और जो।